Hello friends, wscube tech के चैनल पे मैं सुरेंद्र आपका एक बार फिर से वेलकम करता हूं। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम लोग जो देखने वाले हैं वो है हमारे पास ऑपरेटर, और ऑपरेटर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो है Logical Operator. आप जानते हैं Logical Operator आपके पास तीन टाइप के होते हैं, एक होता है लॉजिकल एंड ऑपरेटर, एक होता है लॉजिकल और ऑपरेटर और एक होता है लॉजिकल नॉट ऑपरेटर। फ्रेंड्स, यहाँ पर एंड और और जो है वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। इनफैक्ट हम लोग कह सकते हैं कि आगे प्रोग्रामिंग में आप इन दो ऑपरेटर के बेस पर जो है वो बहुत अच्छे से डेवलप कर सकते हैं अपने प्रोग्राम को। तो फ्रेंड्स, कई बार क्या होता है हमारे पास कुछ कंडीशंस होती है, जैसे कंडीशन वन है, कंडीशन टू है, दो कंडीशंस, ठीक है। जैसे अगर हम लोग एक नॉर्मल बात करें तो आ, मैं कह सकता हूँ जैसे शादी के बारे में बात करते हैं तो एक लड़के की जो एज है वो 21 होनी चाहिए और लड़की की एज जो है आपके पास 18 ईयर होनी चाहिए, है ना, जैसा कि रूल्स है। तो अगर इनमें से कोई भी चेंज होता है, जैसे हो सकता है कि लड़के की एज जो है वो 20 इयर्स है और लड़की की एज भी 20 इयर्स है, तो उनकी शादी नहीं हो सकती। कैसे पता पड़ा? क्योंकि दोनों कंडीशंस का ट्रू होना जरूरी है। वैसे ही अगर हम लोग बात करते हैं दोनों में से कोई एक कंडीशन ट्रू होने पर आपका रिजल्ट ट्रू हो सके, तो उसके लिए फ्रेंड्स हम लोग यूज करते हैं और, ठीक है। मैं फिर से बोलता हूँ, एक होता है लॉजिकल एंड ऑपरेटर। एंड का मतलब हमारे पास क्या होता है, दो कंडीशन है और दोनों कंडीशंस ट्रू होगी तभी हम लोग कह सकते हैं कि आगे आपका जो रिजल्ट है वो ट्रू होगा। और वैसे ही और में क्या होता है फ्रेंड्स, दो में से कोई भी एक अगर आपके पास में कंडीशन ट्रू हो गई तो आपका रिजल्ट जो है वो ट्रू हो सकता है। तो देखते हैं इसको एक प्रोग्राम बना के देखते हैं, और उसके अलावा एक नॉट ऑपरेटर और होता है जो क्या करता है, ट्रू को फॉल्स में कन्वर्ट कर देगा या फॉल्स को ट्रू में कन्वर्ट कर देगा। तो देखते हैं इसके प्रोग्राम्स को। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, पहले तो एक हेडर फाइल को इंक्लूड कर दूंगा, ठीक है, hash include S T D I O dot H, ठीक है फ्रेंड्स। इसके बाद मैं क्या कर दूंगा, मेन फंक्शन यहाँ पर बना दूंगा। मेन फंक्शन के लास्ट में जाके लिख दूंगा रिटर्न जीरो, ठीक है। अब बस मुझे यहाँ पे क्या करना है, कुछ वेरिएबल्स लेनी है। आप कुछ भी ले सकते हैं जो आपका एग्जाम्पल सेट हो सकता है, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पे लेना चाहता हूँ कि ये नंबर जो है वो कैपिटल है या नहीं, अगर मुझे ये चेक करना है सपोज, तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पे ये कर सकता हूँ, एक वेरिएबल ले सकता हूँ सी एच, ठीक है, एक वेरिएबल ले सकता हूँ सी एच। अब सी एच जो है वो आप कैरेक्टर टाइप का भी ले सकते हैं। फ्रेंड्स सपोज मैंने यहाँ पे लिखा है कैरेक्टर ऑफ सी एच। अब मैं क्या करता हूँ फ्रेंड्स, यूजर से बोलता हूँ कि एंटर अ कैरेक्टर, ठीक है। यूजर ने क्या कर दिया है, एक कैरेक्टर टाइप कर दिया और उस कैरेक्टर को हमको क्या करना है, रीड करना है। तो मैं यहाँ पे फ्रेंड्स लिख दूंगा स्कैनएफ और स्कैनएफ में जाके लिख दूंगा परसेंटेज, यहाँ पे लिखूंगा परसेंटेज सी और एड्रेस ऑफ सी एच। वो आपको कैरेक्टर कहाँ स्टोर करवाना है, सी एच के अंदर। और सी एच का जो टाइप है वो क्या है, क्योंकि कैरेक्टर है तो कैरेक्टर को रीड करने के लिए या कैरेक्टर को प्रिंट करने के लिए जो फॉर्मेट स्पेसिफाइड होता है वो कौन सा होता है, परसेंटेज सी। तो फ्रेंड्स इस टाइप से हमने क्या कर दिया, एक कैरेक्टर को रीड कर लिया। अब मैं ये चाहता हूँ कि ये जो आपके पास अल्फाबेट है वो अपर केस में है या लोअर केस में, मुझे ये चेक करना है, ठीक है। अगर अपर केस में है तो फ्रेंड्स मैं कैसे चेक करूंगा, देखिए मैं लिखूंगा इफ, ठीक है। अब इफ के अंदर मुझे क्या करना है, दो कंडीशंस लगानी पड़ेगी। एक तो ये कि ये कैपिटल ए से बड़ा है और दूसरा ये कैपिटल जेड से छोटा है।
ठीक है। आ, आपको ना कुछ चीज़ें और मैं बता देता हूँ, आपको शायद पता होगा, एक आस्की कोड होता है, आस्की यानी American standard code for information interchange, ठीक है। इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, American standard code for information interchange. तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्या होता है, जब आप कैपिटल ए के बारे में बात करते हैं, कैपिटल ए का मतलब होता है 65, ऐसे फ्रेंड्स कैपिटल बी का मतलब होता है 66, फ्रेंड्स ऐसे ही कैपिटल सी का मतलब 67, और ऐसे ही अगर हम लोग आगे जाएंगे तो हमारे पास कैपिटल जेड का मतलब हो जाएगा यहाँ पर 90। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर जो है सपोज सी डालना चाह रहा हूँ, ठीक है, तो मुझे चेक करना है कि अपर केस है या लोअर केस है। अगर अपर केस है तो क्या होगा, 65 से ज़्यादा होगा, 90 से कम होगा, या कह सकते हैं कैपिटल ए या कैपिटल ए से बड़ा होगा और कैपिटल जेड के छोटा होगा, कैपिटल जेड के इक्वल और लेस देन हो सकता है। फ्रेंड्स तो लॉजिक जो है वो कुछ इस टाइप से लगेगा। इसके अंदर मैं लिख दूंगा इफ, ठीक है, अब जो आपका C H A is greater than और इक्वल्स टू, इक्वल्स टू क्यों करें, क्योंकि हो सकता है उसने कैपिटल ए डाल रखा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं क्या कर दूंगा, कैपिटल ए, ठीक है। एक तो आपने यहाँ पे क्या सेट कर दिया कि मैंने एक कंडीशन डाल दी है कि आपके पास जो सी एच है वो क्या है, एक कंडीशन तो आपकी ये होगी, क्या है, कैपिटल ए या कैपिटल ए से बड़ा है। फ्रेंड्स इसके बाद मैं कर दूंगा एंड ऑपरेटर। एंड को कैसे लिखते हैं, डबल एम परसेंट के साथ। और फ्रेंड्स दूसरा मैं क्या लिख दूंगा, सी एच जो है is less than और इक्वल्स टू आपके पास में क्या है, कैपिटल जेड। तो फ्रेंड्स इस टाइप से जो है हमारी एक कंडीशन यहाँ पर सेटिस्फाई होती है। अगर ये कंडीशन आपकी सेटिस्फाई हुई, मतलब कैपिटल ए से बड़ा भी है और कैपिटल जेड से छोटा भी है, तो हम लोगों को यहाँ पे कुछ प्रिंट करना। फ्रेंड्स प्रिंट क्या करने वाले हैं, आप कुछ भी प्रिंट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ अपर केस, ठीक है, अपर केस, आप जो लिखना चाहें आप मैसेज टाइप कर सकते हैं, बस मुझे तो इतना ही लिखना था बस, ठीक है फ्रेंड्स। तो अपना काम हो चुका है और बाद में मैं जाके लिख देता हूँ print F suppose end of code. आप कुछ भी लिख सकते हैं, मैंने सिर्फ सिंपल सा एक प्रोग्राम बनाया। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो मैं एंड को आपको एग्जीक्यूट करके बताने वाला हूँ, मैं जैसे ही इसको स्टार्ट करूंगा ये मुझे बोलेगा एक कैरेक्टर टाइप करिए। अगर वो कैरेक्टर आपका कैपिटल ए से कैपिटल जेड के बीच का होगा, अगर होगा तो आपको यहाँ पर वो डिस्प्ले कर देगा, अपर केस है। अदरवाइज नेक्स्ट हमने कोई इसमें कोई कंडीशन डाली नहीं है, तो सिर्फ कंडीशन के सेटिस्फाई होने पर ही हम लोग यहाँ पर प्रिंट करवाने वाले। तो देखते हैं इसको एग्जीक्यूट करके। फ्रेंड्स यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, मैं जाकर के लिखता हूँ जैसे कैपिटल आर, आप देख सकते हैं मैंने कैपिटल आर यहाँ पर स्टोर कर रहा हूँ सी एच के अंदर। सी एच में चेक करेगा, क्या चेक करेगा, कैपिटल ए और कैपिटल जेड के बीच का है, अगर है तो प्रिंट कर देगा अपर केस, ठीक है। और उसके बाद end of code, end of code जो है वो किस लिए आया, क्योंकि इसके बाद आप लोग हमेशा जब भी आपका प्रोग्राम खत्म हो जाए तो हम लोग कुछ लाइन छोड़ने के बाद लिखना चाहते हैं एंड ऑफ कोड, भाई यहाँ पे कोड खत्म हो गया, ठीक है। अच्छा इसी तरीके से ना आप इसको ऐसे भी कर सकते थे, जैसे मैंने कैपिटल ए का इस तरीके से लिखा है, आप चाहें तो 65 भी लिख सकते हैं, क्योंकि सी जो लैंग्वेज है, ठीक है, C Language जो है वो कैरेक्टर को ट्रीट करता है एज अ नंबर, ठीक है। तो अगर आप 90 भी लिख देंगे, 65 से 90 के बीच का अगर नंबर है आपके पास तो भी वो अपर केस ही रहेगा, ये भी सही है, ठीक है। तो मैंने इसको फिर से चलाया, आप देख सकते हैं, मैं इस बार लिख देता हूँ कैपिटल ए लिख देता हूँ, ठीक है। वो क्या डिस्प्ले कर रहा है अपर केस, और उसके बाद में उस कंडीशन से बाहर आने के बाद एंड ऑफ कोड जो सबके लिए कॉमन चलेगा।
तो फ्रेंड्स इस टाइप से हमने क्या कर रखा है, कंडीशन डाल रखी है। इसमें क्या कर रखा है हमने, एक तो अपर केस को चेक करें, इसके लिए आपने क्या कर रखा है, दो अलग अलग कंडीशन है, दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होना जरूरी है। जैसे हो सकता है मैं कोई ऐसा कैरेक्टर टाइप कर दूं जो 90 का भी हो या 95 का हो या 98 का हो, जो भी है, तो वो 65 से तो बड़ा है, ठीक है, तो उसका मतलब वो अपर केस नहीं है, क्योंकि हमको क्या चेक करना है, दूसरा 90 से कम भी होना चाहिए आपके पास। तो फ्रेंड्स इस टाइप से क्या है, दो कंडीशंस को हमने चेक किया, दोनों की दोनों अगर सेटिस्फाई है तो ही अपर केस आपके सामने डिस्प्ले करने वाला है। फ्रेंड्स इसी टाइप से नेक्स्ट जो है वो मेरे पास है और ऑपरेटर, ठीक है। तो फ्रेंड्स मैं इसको क्या कर देता हूँ, इस टाइप से कमेंट कर देता हूँ, ठीक है। तो स्लैश स्टार और इसको स्टार स्लैश के बीच में कमेंट कर देता हूँ और इसको मैं थोड़ा नीचे कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ हम लोग चलते हैं, इस बार जो हम लोग अब देखने वाले हैं वो है और ऑपरेटर को लेकर के। और ऑपरेटर के लिए मैं यहाँ पे एक एग्जाम्पल सेट करता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो अब मैं और कंडीशंस को ले रहा हूँ, तो और के लिए क्या कर देता हूँ फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे जाकर एक वेरिएबल लिख देता हूँ एक्स, और एक्स के अंदर स्टोर कर देता हूँ सपोज जीरो। अब देखिए फ्रेंड्स मैं ऐसा कर सकता हूँ, if x, x का मतलब है ट्रू, ट्रू का मतलब होता है यहाँ पर वन, अगर एक्स की वैल्यू वन है, ठीक है, तो यहाँ पर क्या कर देंगे हम लोग, प्रिंट कर देंगे ट्रू, ठीक है। एल्स, एल्स में क्या कर दूंगा मैं, फॉल्स कर दूंगा, ठीक है। तो मैंने ट्रू कर दिया है, एल्स प्रिंट एफ और क्या लिख दूंगा, फॉल्स। तो फ्रेंड्स इसमें अभी आउटपुट क्या आने वाला है, एक काम करते हैं, फाइल को सेव करते हैं। आप देख सकते हैं क्योंकि x के अंदर जीरो है इसलिए वो क्या करेगा, फॉल्स। आप जानते हैं ट्रू का मतलब वन होता है, फॉल्स जो है आपके लिए जीरो के लिए हम लोग इसको यूज में लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो है वो एक्चुअल में क्या है आपके पास x की वैल्यू, x की वैल्यू क्या है, जीरो है, ठीक है। जीरो है तो वो यहाँ पर क्या प्रिंट कर रहा है, फॉल्स को। फ्रेंड्स लेकिन अगर मैं इसको उल्टा कर देता हूँ, मैं यहाँ लिख देता हूँ if not x, not x का मतलब क्या हो जाएगा, बिल्कुल उल्टा हो जाएगा, ठीक है। एक्स की वैल्यू है तो क्या है, जीरो। अगर अब इसको क्या कर देगा, ट्रू है तो फॉल्स, फॉल्स है तो ट्रू। तो अभी जो है आपके पास वो फॉल्स थी, ठीक है, फॉल्स थी क्योंकि एक्स की वैल्यू क्या थी, जीरो। लेकिन फ्रेंड्स अगर मैं इस प्रोग्राम को फिर से एग्जीक्यूट करता हूँ तो आप देखेंगे इस बार जो इसका आउटपुट है वो क्या आ चुका है, ट्रू। आप इसको फिर से कंपेयर कर सकते हैं, x की वैल्यू क्या है, जीरो, जीरो का मतलब क्या होता है, फॉल्स। तो हमने मैंने क्या कर दिया यहाँ पे, x की जगह लिख दिया है नॉट एक्स. नॉट एक्स का मतलब अगर x आपका ट्रू होता है तो उसको क्या कर देगा, ये उल्टा फॉल्स कर देगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो प्रिंट करना था इसको फॉल्स, उसकी जगह इसने क्या प्रिंट कर दिया है, ट्रू। तो फ्रेंड्स इस टाइप से हमने जो है वो तीन टाइप के ऑपरेटर को डिस्कस किया। एंड ऑपरेटर क्या करता है, दो कंडीशन है आपके पास, दोनों दोनों अगर ट्रू होगी तो रिजल्ट ट्रू होगा। इसमें से क्या होगा फ्रेंड्स, एक कोई भी कंडीशन ट्रू और एक अगर आपके पास फॉल्स है, चाहे दोनों की दोनों ही ट्रू है, ठीक है, तो उस कंडीशन में क्या हो जाएगा, या कह सकते हैं कि इसमें अगर दोनों की दोनों कंडीशन फॉल्स है तो ही रिजल्ट आपका फॉल्स आने वाला है, ठीक है। और फ्रेंड्स इसी टाइप से आपके पास जो नॉट क्या करता है, तो नॉट में लिख देता हूँ मैं, अगर ट्रू है तो उसको कन्वर्ट कर देगा फॉल्स में, और अगर फॉल्स है तो उसको कन्वर्ट कर देगा ट्रू में। तो कुल मिला के हमें इतना सा चीजें चीज़ों को जो है वो डिस्कस करना है, एंड और और नॉट ऑपरेटर जो है वो किस तरीके से काम करते हैं। कुछ बेसिक एग्जांपल्स हमने देख लिए।
आप और भी कुछ प्रोग्राम्स देखेंगे आगे जिसके अंदर हम लोग एंड को, और को और नॉट को यूज करते रहेंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से हम लोग जो है कुछ बेसिक चीजें आज डिस्कस करिए। ऐसे ही आगे के वीडियो में हम लोग कुछ और बेसिक बेसिक टॉपिक्स को डिस्कस करते रहेंगे। तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। धन्यवाद।